दिल्ली में जो न्यूनतम तापमान है वो सात डिग्री के करीब पहुँच चुका है और अब उम्मीद माना यह जा रहा है, मौसम विभाग ये कह रहा है कि आने वाले दिनों में हो सकता है कि पारा और नीचे जाएगा। एक तरफ पारा लगातार नीचे जा रहा तो दूसरी तरफ आम लोगों को कोहरे से जूझना पड़ रहा है, सूर्यदेव के दर्शन नहीं हो रहे। तो इन सब के बीच लोगों की परेशानी कैसी बढ़ी है और जिसका मैं सबसे ज्यादा जिक्र बार बार कर रहा हूं कि रैन बसेरों का क्या हाल है, जिन लोगों के पास गर्म कपड़े नहीं है, क्या उनके तो, उनको प्रशासन की तरफ से, सरकार की तरफ से, जो स्वयंसेवी संगठन है उनकी तरफ से क्या मुहैया करवाए जा रहे हैं, वो व्यवस्थाएं पर्याप्त हैं?
बिल्कुल आपने सही बात कही है। जिस तरीके से दिल्ली में ठंड बढ़ रही है, और केवल ठंड नहीं है और केवल कोहरा भी नहीं कह सकते हैं, दो चीजें और साथ में, एक तो शीतलहर है, उसके अलावा जैसे जैसे कोहरा बढ़ रहा है, डेंसिटी बढ़ रही है, विजिबिलिटी डाउन हो रही है।
हम्म।
जो मौसम वैज्ञानिक है उनका कहना है कि दिल्ली और जो अन्य क्षेत्र हैं, आसपास के क्षेत्र हैं, वहां पे बढ़ता कोहरा जो प्रदूषण है उसका पूरक होता है, एक दूसरे को फीड करते हैं। तो अगर घना कोहरा है तो कहीं ना कहीं प्रदूषण जो है वो लगातार बढ़ता जाएगा। और आज जो एक्यूआई दर्ज कराया गया दिल्ली के कई इलाकों में एक्यूआई जो है वो 300 के पार है, नोएडा में 350 है, 328 के आसपास गुरुग्राम में है। तो कहीं ना कहीं जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो भी खराब हो रहा है। तो जो लोग वाकई में बेघर हैं उनके लिए सरकारें क्या कर रही हैं ये वाकई में जानना बहुत जरूरी है। लेकिन उसके अलावा जो लोग घरों से बाहर निकल रहे हैं, आप ऑफिस आ रहे हैं, बहुत सारे लोग हैं जो ऑफिस आवर्स में ऑफिस के लिए ट्रेवल कर रहे हैं, उनके लिए भी बहुत बड़ा परेशानी का कारण बन रहा है और कहीं ना कहीं एयर पॉल्यूटेड है, लोगों को दिक्कत हो रही है।
हम्म।
रही बात रैन बसेरों की, तो जी मीडिया ने लगातार केवल दिल्ली ही नहीं उत्तर प्रदेश के कई इलाकों में पड़ताल की, दिल्ली में पड़ताल की और कई रैन बसेरों में पड़ताल की। जो मोस्ट कहे जाते हैं जहां पे बहुत सारे लोग रहते हैं, जो मोस्ट पॉपुलेटेड जगह होती हैं आसपास की, जहां पे लगता है कि नहीं रैन बसेरों की आवश्यकता बहुत ज्यादा है, उसमें कश्मीरी गेट है, आईएसबीटी है, निगमबोध घाट है, इसके अलावा नोएडा के बहुत सारे इलाके हैं, और खासकर मेट्रो स्टेशन के नीचे, और मेट्रो स्टेशन के नीचे चाहे नोएडा हो या दिल्ली हो, वहां पे आपको लोग सोते हुए मिल जाएंगे। हम लोग गए, हम लोगों ने पड़ताल की तो है क्या कि कई एनजीओज ने भी इसमें अपना दायित्व, जो अपना फर्ज है वो निभा रही। सरकार भी लगातार जो डूसू के तहत वो लोग भी कार्रवाई कर रहे हैं, जो उनकी टाई अप संस्था है उसके माध्यम से रैन बसेरों काम कर रहे हैं। लेकिन बड़ी समस्या ये है कि कई लोग जो अपने बचपन से यहाँ पर दिहाड़ी मजदूरी कर रहे हैं, डेली के कामगार हैं, उनके पास किसी प्रकार का आई कार्ड नहीं है और जो रैन बसेरे हैं वो बिना आई कार्ड के एंट्री नहीं देते। एक पहचान पत्र आपके पास होना चाहिए, उसके बाद ही आपको एंट्री मिलेगी। 12 बजे के बाद रैन बसेरों में एंट्री नहीं है।
जो रैन बसेरे सरकार के हैं उन एक रैन बसेरे में, क्योंकि टेम्परेरी व्यवस्था है, तो उन रैन बसेरों में एक जो टेंट ऐसा लगा है या जो टीन शेड के बने हुए, उसमें इन अधिकतम 17 से 18 बेड है।
हम्म।
उन 17 से 18 बेड के अलावा और लोग कहाँ जाएंगे? सोने वालों की संख्या सड़क पे सैकड़ों में है। तो कहीं ना कहीं राज्य सरकार, और शायद जब ठंड बढ़ रही है, शीतलहर बढ़ रही है, उस समय अगर राज्य सरकारें जा, जागती हैं कि भाई लोग ठंड में नहीं सोएं, लोग नहीं जाएं, तो शायद राज्य सरकारें अगर इसके लिए पहले से चेत जाती, प्रशासन पहले से चेत जाता, ऐसी समस्याएं देखने को नहीं मिलती। और आप भी इस चीज को जानते हैं और हमारे दर्शक भी इस चीज को बहुत अच्छे जानते हैं कि ये तस्वीरें बहुत आम होती हैं।
हम्म, बिल्कुल।
सर्दियों में लोग सड़कों पर सोते हुए दिखाई देते हैं, बहुत आम होती हैं।
हम्म।